हेलो दोस्तों, welcome to Road To IIT। और आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि लास्ट के जो दो तीन दिन होते हैं उसमें क्या करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मुझे पूछते रहते हैं, ईमेल भी करते रहते हैं कि सर लास्ट के दो तीन दिनों में क्या करना चाहिए वो पता नहीं चल रहा है, बहुत अंदर से घबराहट हो रही है। क्योंकि जब आप प्रिपेयर करते हो, जब आप एक एग्ज़ाम के लिए डेडिकेटेड होते हो, तब आपका ये एनजाइटी होना, थोड़ा फ्रस्ट्रेशन होना, थोड़ा घबराना एक लाजमी है, ठीक है। तो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ कि आज twenty ninth of August, if I am not wrong, thirtieth August आज हो चुकी है, मतलब थर्टी फर्स्ट और फर्स्ट काली को, मतलब दो दिन बचे हैं, कुछ लोगों के तीन, कुछ दोनों के चार, इस तरह से दिन बचे हैं, ठीक है। तो उन लोगों को कैसे प्रिपेयर करना चाहिए वो आज मैं बताने वाला हूँ, सो ध्यान से समझना। पहली चीज़ कि आपको किस पे फोकस करना चाहिए, रिविज़न पे। रिविज़न ही आपका सब कुछ है, आप जितना अच्छा रिवीजन पे फोकस करोगे उतना सही है। अब उसमें किस तरह से करना है वो समझो कि सपोज के, अ, मैथ्स आपने पकड़ा, मैथ्स की आपके पास जो भी आप, अगर आप सीरियस एस्पिरेंट्स हो तब आपने बट ऑब्वियसली नोट्स बनाए होंगे। अगर आपने नहीं बनाए, आप कोई टेक्स्ट बुक में से पढ़ रहे हो, तो आपने फर्स्ट चैप्टर देखा, सपोज के ट्रिग्नोमेट्री का आया, सपोज के लिमिट कंटिन्यूटी का आया, सपोज के, अ, वेक्टर, वेक्टर्स का आया, तो कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे हो, ठीक है, आप अगर वो चैप्टर देख रहे हो, आपने वो चैप्टर देखा, आपने, अ, उसके फॉर्मूलाज देखे, आपको पता है सारे फॉर्मूले याद है, तब आपको क्या करना चाहिए, फिर मेरी चैनल कैसे आपको यूजफुल हो सकती है, आप जाओ प्लेलिस्ट सेक्शन में, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाओगे तब आपको ये दिखेगा JEEMains2020 rank booster math series. ये सीरीज में अगर आप क्लिक करोगे तो इसमें मैंने हर एक, हर एक सिंगल चैप्टर पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनाए हुए हैं। तो सब, सपोज के पहला देखो कोऑर्डिनेट जियोमेट्री पे दस से ग्यारह लेक्चर थे हमारे, तो आप अगर वो पढ़ रहे हो तब यहाँ पे क्लिक करो। फिर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो बहुत ज़्यादा बच्चे, मैं बोलूँगा फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट बच्चे यही गलती कर देते हैं कि वो पेन पेपर नहीं उठाते हैं। पेन पेपर बिना उठाए अपने ऐसे वीडियो देख लिया फिर समझ जाएँगे मुझे आ रहा है, नहीं, पेन पेपर उठाओ और खुद से सॉल्व करो, खुद से सॉल्व करोगे तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। और इस तरह से दो तीन वीडियो, चार वीडियो, पांच वीडियो, आप, आपको जितना टाइम सही लगे उतना टाइम देखो, खुद से ट्राई करो सॉल्व करने का और फिर सॉल्यूशन देखो, ठीक है। ऐसा ही आप हर एक चैप्टर में कर सकते हो। सिमिलरली आप फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए भी कर सकते हो। अगर आपको चैनल में से नहीं देखना है, आपके पास कोई बुक्स है तो उसमें से भी पाँच दस क्वेश्चन अभी के लिए सॉल्व कर सकते हो। एक और बड़ी चीज़ कि आज, अ, शाम को साढ़े छः बजे मैं एक दस क्वेश्चन का एक सीरीज, एक क्वेश्चन, एक वीडियो लेके आ रहा हूँ। उसमें बहुत ही सुंदर जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है इस बार जे डबल ई मेंस के, वही मैंने डाले हैं। तो उसमें क्या रहेगा कि आप साढ़े छः बजे पेन पेपर लेके ही बैठना, जैसे वीडियो आए, क्वेश्चन पहला प्ले हो, वीडियो पॉज करो, फिर सॉल्व करो और फिर वीडियो आ, देखो कि भाई मेरा आंसर सही है या नहीं, मेरा अप्रोच सही है या नहीं, ठीक है। इसी तरह से दस के दस क्वेश्चन सॉल्व करना, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। आ, चार से पाँच chapter if I am not wrong उसमें कवर अप हो रहे हैं, ठीक है।
तो ज़रूर से वो वीडियो देखना। अगर वो वीडियो सही लगेगा तो मैं ऐसा ही वीडियो कल भी अपलोड करूँगा, एक दो वीडियो कल, ठीक है। तो आई रिक्वेस्ट यू ऑल कि आप वो भी देखना। और यहाँ पे तो हमारे पास बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, कोऑर्डिनेट जियोमेट्री है, फिर इसी तरह से आगे कॉम्प्लेक्स नंबर है, फिर बायनोमियल है, ट्रिग्नोमेट्री है, इसी तरह से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हमारे पास यहाँ पे भी अवेलेबल है। फिर अगर आप फुल कोर्स वाले देख रहे हो, सपोज कि आपने आ, इसका देखा, लिमिट कंटिन्यूटी का देखा, डिफरेंशिएशन का देखा, डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स का देखा, तब आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली जा सकते हो लास्ट के वीडियोस में। अगर आप लास्ट के वीडियोस में जाओगे तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का आपको मिल जाएंगे, जो प्रीवियस ईयर्स है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको मिलेंगे। हर एक प्लेलिस्ट में लास्ट के जो क्वेश्चन होते हैं फुल कोर्स में वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, आगे सब थियरी है। अभी आपको थियरी पता चल गई है तो लास्ट क्वेश्चन में जाओ, एक दो क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन सॉल्व करो और खत्म करो। यही अप्रोच अभी फॉलो करो। कम से कम आठ घंटे की नींद लो और मन को थोड़ा शांत रखने का ट्राई करो। बहुत ज़्यादा जंक फूड अभी के लिए अवॉइड करो, बीमार पड़ गए तो बहुत सीन हो जाएगा, बहुत दिक्कत हो जाएगी, तो अभी जंक फूड को अवॉइड करो, हेल्दी खाना खाओ और आठ घंटे की स्लीप करो, आठ से दस घंटा पढ़ने का ट्राई करो, ठीक है। और बाकी जब फालतू चीज़ों से आप खुद को अवॉइड करो, उसे उससे थोड़ा दूर रहो, ठीक है, डिस्ट्रैक्शन के लिए। और ज़रूरत पड़े तो एक घंटा डेढ़ घंटा आपको जो पसंद है, सपोज कोई भी यूट्यूब पे वीडियो हो या कोई मूवी हो, वो आप देख सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, आपका माइंड थोड़ा काम रहेगा, फ्रेश रहेगा। ये सही बात बोल रहा हूँ मैं कि अभी के लिए ऐसा नहीं कि अभी सर अभी exam आ रही है अब कहाँ वीडियो देखें, नहीं, कोई अगर मूवी आपको कुछ पसंद है तब आप वो भी देख सकते हो, ठीक है। और बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा हमारे पास अवेलेबल भी है, तो उसको भी आप सॉल्व कर सकते हो, क्वेश्चंस भी अवेलेबल, ठीक है। सो ये सब चीज़ों का ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करो। अब लास्ट का टाइम आ गया है, खुद से सॉल्व जितना करोगे उतना आपको फ़ायदा होगा। एक बात याद रखो कि बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने बहुत पहले भी नहीं पढ़ा है कुछ तो अभी एक दो दिन में कुछ चमत्कार नहीं होने वाला है, और अगर आपने पढ़ा है तो एक दो दिन में आप अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। तो सब आपके ऊपर ही है। इस टाइम को कामली बिताओगे तो अच्छा रहेगा। बहुत ही फ्रस्ट्रेशन के साथ, एंग्जाइटी के साथ अगर exam देने जाओगे तो exam सही से नहीं दे पाओगे, इसलिए काम होके जाओ, सब कुछ सही होगा, ठीक है। ऑल the best. आज साढ़े छः बजे पेन पेपर लेके बैठ जाना। चलिए मिलते हैं साढ़े छः बजे, तब तक के लिए धन्यवाद।